sai ki chitthi आपके नाम। मेरे प्यारे बच्चों बच्चों, मैं तुम्हारा साईं, तुम्हारी माँ। मैं तुम्हें देख रहा हूँ कि तुम कितनी तकलीफों का सामना कर रहे हो। तुम्हारे अपने तुम्हें दर्द पहुंचा रहे हैं और तुम सह रहे हो। पर बच्चों, तुम सीख रहे हो क्योंकि तुम उनकी तरह नहीं हो। तुम मेरे बच्चे हो। मैं तुम्हारी साई माँ हूँ। साई माँ, माँ का अर्थ तो जानते हो ना? अपने बच्चों को कष्ट में नहीं देख सकती, अपने बच्चों को रोता हुआ भी नहीं देख सकती। पर मैं तुम्हें देख रहा हूँ क्योंकि तुम दूसरों की तरह नहीं, तुम मेरे आदर्शों पे चल रहे हो। साई सच्चरित्र पढ़कर तुमने अपने आप को बहुत सुधार दिया है। तुम्हें दुनिया कष्ट देती है, तुम उन कष्टों को सहते हो, तुम उन कष्टों का सामना करते हो और रो के रह जाते हो। क्या मैं तुम्हारे आंसू नहीं देख रहा? मैं देख रहा हूं मेरे बच्चों, जब तुम मेरे तस्वीर के आगे, मेरे स्वरूप के आगे रोते और बिलबिलाते हो ना, मैं तुम्हें महसूस करता हूँ। जब तुम रोते हो तो मेरी आंखों से भी आंसू बहते हैं। मैंने अपने 11 वचनों में एक वचन ये भी दिया था, त्याग शरीर चला जाऊंगा, भक्त हेतु दौड़ा आऊंगा। मेरी अस्थियां चलेंगी फिरेंगी, बातें भी करेंगी। और जो तुम्हें मुझसे सीख मिली, आज वो तुम अपने जीवन में उतार रहे हो। मैं तुम्हें मांझ रहा हूं और ये तुम्हें तब काम आएगी जब तुम बहुत ज्यादा परेशान होगे और तुम्हें जीने की इच्छा जब खत्म होने लगेगी, तब तुम्हें लगेगा कि नहीं, मेरा साईं मुझे देख रहा था। जब मैं कष्टों में था, मैं, मैं परेशान था, तब मैं बाबा के आगे रोता था, अपनी साईं माँ के आगे रोता था। मुझे मेरे बाबा कभी कष्ट नहीं पहुंचा सकते। तब स्वयं मैं आकर तुम्हारे सारे कष्टों को हर लूंगा, ये मेरा वादा है। मैं द्वारका माई में बैठकर कभी झूठ नहीं बोलता मेरे बच्चों। आज जो तुम पीड़ा सह रहे हो, ये तुमको मैं निश्चित ही फल दूंगा और देने वाला भी हूं। पर सब्र करो, सबूरी रखो, बहुत जल्द तुम्हारे जीवन में खुशियां आएंगी, ये मैं तुमसे वादा करता हूं।
जाओ, अपने आदर्शों पे चलते हुए लोगों की सेवा करो। लोग जितना तुम्हें कष्ट देते हैं, मैं उतना सुख पहुंचाऊंगा, ये मैं तुमसे वादा कर रहा हूं आज।